सर्दियों के मौसम में तरह तरह की सब्ज़ियाँ आने लगती हैं और हम उन्हें बनाने के नए नए आइडिया ढूंढते रहते हैं। तो नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ मेरी किचन में पालक की इतनी ज़बरदस्त रेसिपी कि आपने आज से पहले ये दही वाली पालक कभी ट्राई नहीं की होगी। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं ये दही वाली टेस्टी सी पालक। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो आगे शेयर कर दीजिएगा। एक चीज़ और मैं आपको बताऊँ, ये palak ki sabji बहुत ही यम्मी टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं पालक। तो पालक को जब भी आप मार्केट से लाएँ सब्ज़ी मंडी से, तो करें क्या, बड़े से बर्तन में आप पानी भरकर उसमें पालक को डाल दीजिए और थोड़ी देर पड़े रहने दीजिए। उससे होता क्या है, इसके ऊपर जो मिट्टी वगैरह होती है वो बहुत अच्छे से नीचे पानी में बैठ जाती है और पालक अच्छे से क्लीन हो जाती है। तो अब हम यहाँ पर पालक को काटेंगे। सबसे पहले तो इसकी चॉपिंग कर लें। तो क्या करेंगे, इस तरह से बंच बना लीजिए और बहुत आसान है, बहुत टाइम नहीं लगता है, बस आप इस तरह से काट लीजिए। तो यहाँ पर हम पालक की कटिंग कर लेंगे और फिर हम आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से कट रही है पालक, और पालक का पानी सोख जाए इतने अच्छे से उसको आप सुखा कर रखिए तो लंबे टाइम तक चल जाती है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे फटाफट से कढ़ाई। कढ़ाई में ले रही हूँ मैं बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल। तो यहाँ पर ऑयल क्यों लिया है, यहाँ पर हम पालक को हल्का सा फ्राई करेंगे। आप इसको बॉईल भी कर सकते हैं, दो मिनट के लिए गर्म पानी में डाल दीजिए और निकाल लीजिए। उस तरह से भी ये इस सब्ज़ी में उपयोग की जा सकती है। और आप इस तरह से हल्का सा थोड़ा सा तेल डालकर उसको हल्के से सॉफ्ट कर सकते हैं, फ्राई कर लीजिए। इससे भी पालक में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ प्लेट में हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि कलर भी चेंज नहीं हुआ है, मैंने बस इतनी सी फ्राई की है। अब उसी कढ़ाई में हम फिर से लेंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैं सरसों के ऑयल में बना रही हूँ, इससे अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। तो दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर sabut dhaniya डाला है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो तभी ये चीज़ें डालनी है। सफ़ेद तिल डाल दीजिए, वैसे तो ये ज़रूरी नहीं है पर आप डालिए तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अगर आपके पास है। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, मैंने इस तरह से कट करके ले लिया। साथ में ली है लहसुन की दस से बारह कलियाँ, क्योंकि पालक की तासीर को ठंडा बोला जाता है तो इसलिए मैंने यहाँ पर लहसुन और अदरक का इस्तेमाल किया है। और डाल दी है दो चुटकी हींग।
इन सभी चीज़ों से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसको इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। इस पालक की एक खासियत और है, ये ढाबे वाला टेस्ट देगी आपको और किसी भी मसाले की पहले से कोई तैयारी नहीं करनी है हमें। बस कटिंग करते जाइए, बनाते जाइए और स्पेशल कोई तड़का भी नहीं है उसमें। अब यहाँ पर लिया मैंने बेसन और दही। ये है इस पालक की सबसे मेन सामग्री, जिस पे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा निकल कर। तो बेसन को और दही को मैंने घोल कर मिक्स करके रख दिया। टमाटर डाल दिया यहाँ पर। अब हम लेंगे मसाले। बेसिक से मसाले हैं। हल्दी पाउडर ले लिया है। धनिया पाउडर लेंगे यहाँ पर और साथ में ले लेंगे मिर्ची। तो मिर्ची पाउडर थोड़ा सा तीखा ही, अगर बच्चे हैं नहीं खा सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पर थोड़ा सा तीखी बनती है ये पालक, क्योंकि इसमें दही जाता है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे और थोड़ा सा लाइट ही डालेंगे। पालक में अगर ज़रा सा भी चढ़ता हुआ नमक हो गया तो फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब जो हमने दही मिक्स करके रखा था बेसन के साथ, उसको हम डाल देंगे और लगातार इस तरह से चलाएंगे। फटने का कोई चांस नहीं है क्योंकि हमने दही में बेसन को मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पर इस तरह से चलाते जाएंगे और अब वही दही की कटोरी में मैंने पानी लिया है और एक कटोरी पानी यहाँ पर ऐड कर दिया है। वो क्यों ऐड किया है? वो इसलिए किया है क्योंकि हमने यहाँ पर कच्चे बेसन का इस्तेमाल किया है और हमें बेसन को बहुत अच्छे से पकाना है। तो ये देखिए इस तरह का टेक्सचर हो जाएगा मसाले का, तब तक हम इसको अच्छे से पकाएंगे, तभी हमारे बेसन में अच्छी सी खुशबू आनी शुरू होगी। तो ये देखिए कितने बढ़िया से पककर मसाले तैयार हो गए हैं। ऑयल ऊपर आ गया है मसालों के, यानी कि मसाले तैयार हैं पूरी तरह से। अब हमने जो पालक रखी हुई थी ना फ्राई करके, हम उसको यहाँ पर डाल देंगे। पालक ऐसी सब्ज़ी होती है जब हम कट करते हैं तो बहुत ढेर सारी लगती है, पर जब आप उसको बनाएंगे ना तो एकदम से थोड़ी हो जाती है। तो यहाँ पर इस तरह से मिक्स कर दीजिए और बढ़िया से इसको चला दीजिए। तो यहाँ अगर आप चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं और अगर आपको पानी नहीं ऐड करना है तो बस दो मिनट के लिए ढक दीजिए और पालक देखिए तैयार हो गई है बनकर। लग रही है ना बिल्कुल लाजवाब और टेस्टी, देखकर ही मन चल जाएगा खाने का। तो एक बार ये पालक की रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये दही बेसन वाली पालक बहुत ही टेस्टी यम्मी बनती है, साथ ही जो स्वाद होता है उसके तो कहने ही क्या हैं। अभी आपको लग रहा होगा कि ऑयल ज़्यादा है, पर मैंने आपके सामने ही ऑयल डाला था।
यहाँ पर मसालों को जो भूंजा जाता है ना अच्छे से, उसकी वजह से ये इतनी लाजवाब ग्रेवी बनकर तैयार होती है। तो एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और मैं जो भी अपनी किचन में बनाती हूँ वो आप सबके साथ शेयर कर सकूँ। तो ये टेस्टी सी पालक ना चावल के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत अच्छी लगती है।